राम के बारे में अगर बोलना आरंभ करूंगा तो समय कम पड़ जाएगा।
हम्म।
हमारे मर्यादा पुरुषोत्तम कहा गया है हमारे प्रभु श्री राम को। राम एक भाव है, राम पुरुषोत्तम है, राम संयम है, राम प्रेम है। अरे क्या क्या ढूंढेंगे राम में। इसीलिए तो हमारे राम जो हैं, एक बार जब आप आरंभ करते हैं जीवन का तब भी राम राम से करते हैं, और जब चार कंधों पे जाते हैं तो भी राम नाम सत्य करते हुए जाते हैं।
क्या बात है,
इससे ज्यादा और क्या कहें राम के बारे में।
क्या बात।
और हमारे राम प्रेरणा भी हैं, राम आज्ञाकारी भी हैं, जिन्होंने राजमहल के ठाट बाट सब कुछ छोड़ दिए, केवल एक पिता की बात ही तो थी।
क्या
पिता ने कह दिया और माता कह के ही, माता कैकेयी ने कहा कि तुमको वन जाना है तो जाना है। उन्होंने इफ बट नहीं किया, उन्होंने एक प्रश्न नहीं लगाया। तो ये चीज आजकल जो राम को लोग अपना रहे हैं राजनीति के लिए, ओछी राजनीति के लिए मैं कहूंगा, तो राम को आत्मसार करिए, राम को पूजिए भजिए, और केवल एक बार राम कह लेने से, और ये तो एक ऐसा नाम है जो उल्टा भी पढ़ेंगे, मरा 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 कहेंगे तो भी राम राम ही निकलेगा।
तो बस थोड़ा सा आपको इनकी पंक्तियों से सीखने की जरूरत है।
क्या बात।
जी हाँ, हमको ही नहीं हम सबको सीखने की जरूरत है, हम सभी को सीखने की आवश्यकता है।
हम सभी को, हम सभी को सीखने की जरूरत है। देखिए, जैसा अभी दमदार ने भी जिक्र किया कि रावण बहुत है, हमारे समाज में बहुत है, हमारे अंदर बहुत सारे रावण हैं, इसीलिए दशानन उसको कहा जाता है, दस सर वाला रावण। लेकिन एक पैर काफी है राम का उन दस सरों को कुचलने के लिए।
क्या बात।
नहीं, वैसे केवल राम ही नहीं है, कुछ कुछ महिलाओं में सूपनखा भी आ जाती है।
<laughs>
हाँ, वैसे देखा जाए तो। जी
जी नवजोत जी, गुरु गोविंद सिंह जी ने एक बात कही थी कि सवा लाख से एक लड़ाऊं ता गोविंद सिंह नाम कहाऊं।
तभी गोविंद सिंह नाम कहाऊं।
हम्म,
तो अन्याय और अधर्म से लड़ने के लिए ज़रूरी नहीं कि हमारे पास एक बहुत विशाल सेना हो।
हम्म।
अगर हम महाभारत का इतिहास उठाकर देखें तो पांडव पांच थे और कौरव सौ थे, फिर भी जीत किसकी हुई?
क्या बात।
फिर भी जीते, बिल्कुल।
इसी तरह राम और रावण का अगर युद्ध देखें, एक छोटी सी वानर सेना और दस सिरों वाला लंकापति रावण।
हाँ, दस सिर वाला। हम्म।
तो कुछ पंक्तियां कहती हूँ, सुनिए।
स्वागत स्वागत।
कि दोषियों को हम बख्शें ये तो नाइंसाफी है, दोषियों को हम बख्शें ये तो नाइंसाफी है, गुनहगारों के लिए हरगिज ना कोई माफी है।
हम्म, हम्म।
और राम रावण युद्ध ने दुनिया को ये संदेश दिया, राम रावण युद्ध ने दुनिया को ये संदेश दिया, दस सर कुचलने को बस एक ही पैर काफी है,
हम्म।
क्या बात, वाह वाह वाह
दस सर कुचलने को एक पैर ही काफी है।
एक ही पैर काफी है।
वाह अनामिका, क्या बात कही,
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया।
वाह।